Hi my young friends, कैसे हैं आप लोग? आपको मालूम है ना, मैंने इससे पहले भी दो वीडियोस सिर्फ आपके लिए अप्रोड किये हैं, यूट्यूब पर. जी हाँ, आपके लिए मतलब फिर्फ से एट तक के स्टूडेंट्स के लिए. वैसे, इस वीडियो में कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो दूसरे लोग नहीं देख सकते. सब ही लोग देख सकते हैं. आपको पता है, हम सब की बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं, वो पॉमन हैं. अब जैसे, as a student आपको किसी ना किसी काम के लिए टोका जाता है. अगर दादी लोग होती हैं, तो वो टोक देती हैं, पापा लोग टोक देती हैं, उनका मनाने का कुछ और मन होता है, आपका मन कुछ और खाने का होता है, तो वो अपने मन से नहीं बना सकती. पापा लोग जो बिजनेस कर रहे होते हैं कई बार बोर हो जाते हैं तो सोचते हैं जॉब कर ले जो लोग सर्विस में होते हैं जॉब कर रहे होते हैं उनको लगता है काश बिजनेस होता तो आराम से करते हैं इसी तरह से हर एक के पास बहुत सारी इच्छाएं होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जो करना चाहते हैं, लेकिन नहीं कर पाते हैं, अब चुकि जिस एज में आप लोग हैं, उसमें आपको student माना जाता हैं, और बाकी रोल आपके पास नहीं हैं, इसलिए आपको tuition लगा देते हैं, उसी को कड़ो, अब जिसमें मन ही नहीं लगता, उसको हम जादा देर कैसे पढ़ें, तो क्या करना पड़ता है, tuition करना पड़ता है, अब आप क्या करते हैं, थोड़ी सिला परवाई करते हैं, जब tuition भी लगा है, क्लास में teacher भी समझा रहे हैं, और आपने जाके अपनी problem पूछी भी नहीं, आप दर के बैट गए, teacher डांट देगा, मुझे तो बनता ही नहीं है, या tuition में भी आपने अपनी teacher से, जो चाहे male हूँ या female, किसी से भी, आपने ये नहीं पूछा, ये मेरे को समझी नहीं आता, तो उससे पते क्या होता है, पूरा नुकस आप इतनी सारी डांट खाने से तो अच्छा है, कि मन लगा के थोड़ा सा पढ़ लिया जाए, क्योंकि अगर आपको एक दूसरा subject समझ में आता है, तो इसको समझने में दिक्कत नहीं होगी, मैंने आपको बताया था ना, brain के two parts होते हैं, left और right, उसी के हिसाब से हमारी likings, हमारी पसंद ना पसंद होती है, पर इसका मतलब थोड़ी है, कि जो चीज हमें नहीं पसंद है, वो हम करी नहीं सकते, हम चाहते हैं, बहुत सारी ऐसी चीजे हैं, जो हम नहीं करना चाहते, फिर भी कर लेते हैं, अब देखिए न, रोज सुबह उठना पड़ता है, स्कूल पार कंपल सरी होता है कि नहाओ, नहीं मन करता तब भी नहाना पड़ता है, बहुत सारी ऐसी चीजे आपको जो कम पसंद होती हैं, तब भी आप करते हैं, और धीरे धीरे वो आपके रूटीन में आ जाती है, जब रूटीन बन जाता है, तो फिर हमें उसको करने में दिक्कत ही होती, सपोज आपकी लैंग्विज इस वीक हैं, आप उस स्पैलिंग्स में मात्राओं में दिक्कत होती है, तो बेटर यह होगा कि रोज के 10 वर्स की प्रैक्टिस की जाए, उनको किसी के ज़्यादा टोकने से पहले खुदी बैठ के उनकी प्रैक्टिस की जाए, बार- thing is with spellings, अगर आपको spelling याद करने में दिक्कत होती है, तो उसको parts में करके याद करिए, लंबी spelling है तो उसके अलग-अलग parts कर लेजे, उसका pronunciation अलग-अलग करिए, और फिर उसको मिला दीजे, जब आप मिला देंगे, तो वो आपको words समझ में आ जाएगा, उसी के जैसे नए words बना दीजे, for example, अगर एक spelling लिखा है, F-O-U-N-D-A-T-I-O-N, तो यह हुआ foundation, अब हमने क्या किया, F-O-U-N-D, found, अलग कर लिया, A-T-I-O-N, Asian, अलग कर लिया, हमने पढ़ा found, क्योंकि found तो हमने पहले से पढ़ा हुआ है, found के जैसे R-O-U-N-D round भी होता है, S-O-U-N-D sound भी होता है, तो उसके आगे A-T-I-O-N लगा देंगे, तो Asian हो जाएगा, तो चाहे हम उसको foundation बना दें, soundation बना दें, roundation बना दें, यह तो हम पे है, थोड़ी सी मेनद करी, और आसान हो गया, ऐसे ही हिंदी की मात्राओं का है, अगर आपको कोई शब्द पढ़ने में कठिनाई होती है, तो उसको इसी तरह पढ़िए, सब्पोस कठिनाई, यह भी एक शब्द है, का ठपे छोटी E की मात्रा, नमे A की मात्रा और बड़ी E, बन गया कठिनाई, कहा मुश्किल था, कठिनाई के जैसे ही कोई और वर ढू पिटाई, पपे छोटी E की मात्रा, टमे A की मात्रा, बड़ी E, पिटाई, ऐसे ही बहत आसान है, थोड़ी सी मेनत देखो करनी पड़ती है, जैसे कल मैंने बताया था, कि आप कोई गेम खिलना चाहते हैं, लेकिन आपका सेलेक्शन उसमें नहीं हो रहा, या तो आप दोड कम दोड़ने की वज़े से, या तेजना दोड़ने की वज़े से सिलेक्ट नहीं किया गया, आपको चेस में नहीं लिया गया, क्योंकि आप उतनी चालाकी के साथ नहीं खेल पाते हैं, थोड़ा दिमाग ज़्यादा लगाना पड़ता है, ऐसा कोई गेम नहीं है, जो कोई साथ से प्रिपेर नहीं किया हुआ, करना क्या है, कि अगर हमारा मन है, कि हमको भी वही गेम खेलना है, सबी फ्रेंड्स खेलते हैं, उनका सेलेक्शन हो जाता है, तो हमको दूसरों से थोड़ी सी ज़्यादा मेनत करनी है, मेनत करने के लिए क्या करना पड़ेगा, धीरे ध अगली बार कॉंपटीशन होने वाला है, तो उसके लिए थोड़ा थोड़ा समय निकालके, अगली बार के लिए तयार हो जाए, अगर आप पक्का कर लेंगे, मन मजबूत कर लेंगे, तो कोई काम ऐसा नहीं है कि जो आप ना कर पाएं, इसके बीच में आपको अपने खान लोजबनी रहती है, एक खालो तो ये खालो, भया मम्मा पता लगा कि हमारे घर में तो एक आते नहीं है, नॉन विस तो हमारे यांँ खाये ही नहीं जाता, तब क्या करें, तब ऐसा करते हैं कि हम अपनी साइंस बुक से निकालते हैं, कि जो चीज़े हम खाते हैं, उसमें क कितने nutritive हैं, कितना nutrition हमें मिलता है, और फिर जो हमें जादा चाहिए, आपकी बुक में है न, कौन सी चीज़ खाने से का ताकत मिलती है, बस उस हिसाब से अपना food select कर लीजे, food item select करिए, और उसी को खाईए, और धीरे धीरे आपको पता भी नहीं लगेगा, और आप healthy हो जा आज के लिए इतना ही, बाई